हेलो दोस्तो नमस्ते दोस्तो इस वीडियो में बात करने वाले मानसी क्योंकिता यानि कि मेंटेलिविटी के महत्पुन प्रस्णों के बारे में जो BSTC और PTT दोनों एकजाम के दुरश्टी कौन से काफी महत्पुन हैं यह मानसी क्योंकि तक आमार चैनल पर फर्स्ट वीडियो हैं और इस वीडियो में 15 महत्पून प्रस्टने जो बार-बार एक्जाम में उस टाइब के क्यूशन पूझे जाते हैं और इस 15 क्यूशन में से आपको कितने क्यूशन आते हैं यह आप कमेंट करके जरूर बताना और हरे क्यूशन को पढ़कर आप वीडियो रोक कर आप खुद से आंसर निकालने का प्रियास करना फिर ही उसका सोलुशन देखना तो देखते हैं क्यूशन फर्स्ट स्रंकला में अ प्रियास को द्यान से देखें तो 60 60 के बाद 30 60 का जस्ट आदा 30 के बाद फिर 120 बढ़ गया 120 के बाद फिर गटा 15 फिर 240 मतलब एक बार गटरा है और एक बलरी है स्रंकला तो इसमें अल्टरनेट स्रंकला है कहीं गई तो फिर देखिए आप एक को छोड़ कर देखें 60 के बा 120 का डबल एक तो संकला यह हो गई जिसमें डबल हो रहा है पिसली वाली संक्या का एक को छोड़ कर और एक इधर से देखें 30 के बाद एक को छोड़ कर देखें 15 मतलब 30 का जस्ट आदा हो गया 30 का जस्ट आदा हो गया फिर एक को छोड़ कर देखें तो यहां पर क्या हैगा simple सी बाते 15 का Arms कोता है साथ with 5 तो इसका आइंसर क्या उसे एक बटा दो सेकर Legate 12 सीज इहाँसी को पूरा किजिए सादधर इता साध्रश्य को पूरा कीजिये शाध्रेश्य को पूरा किजिए गड़ी समय और लेंप यहां पर क्या आएगा देखिए जैसे गड़ी समय बताती है वैसे लेंप का क्या काम होता है ओप्शन है प्रकास कमरा चमक या बल्फ गड़ी का काम होता है समय बताना तो लेंप का क्या होता है प्रकास लेंप का काम होगी है प्रका लेंप प्रगास देता है तो इसका सभी अंसर क्या हो जाएगा ओप्षन एक अफ्रिका जीराफ आस्टिल्या कंगार्व जिस प्रकार कंगर्व आस्टिल्या में पाए जाता है उसी प्रकार जीराफ दक्रीका में ज़्यादा पाये जाते हैं एसे क्यूषन ऋकॉल करने के लिए थोड़ी बहुत आपकी जीके भी अच्छी होनी चाहिए question 4 है मरुस्तल का बालू से वही सम्मंध जो समूद्र का किसे है बहुत simple سा question है मरुस्तल में क्या पाई जाती है बालू तो उसी प्रकार सम्मंधित होगा समूद्र में क्या होता है पानी option 1 से हो जाए है इसका बहुत simple simple सी question है थोड़ी बहुत भी आपकी तैयारी है तो आपके 10 से उपपर क्यूशन सही हो जाएंगे क्यूशन 5 है बेमेल चीनित किजिए बेमेल चीनित करना है ओप्शन है अस्पेन मेडरिट जापान टोक्यों चीन बिजिंग वर युगांडा नेरवी एक तरफ देश है और दूसरी तरफ उसकी राजदानिया दिय हुई है तो इसके लिए भी आपको राजदानिया पता होनी चाहिए तो देखो जापान की राजदानी टोक्यों होती है अस्पेन की राजदानी मेडरिट है चीन की राजदानी भी बिजिंग है पर युगांडा की राजदानी नेरो भी नहीं होती युगांडा की राजदानी है कमपाला और ये नेरो भी राजदानी है ये केनिया की राजदानी है तो बेमेल क्या हो जाएगा युगांडा ओफ्शन चार इसका सही आंसर है युगांडा की राजदानी नेरो भी नहीं है इसकी राजदान स्टान पर बना लेते हैं एक स्टभर कंटार एक चोर से एक ससे खड़ी एक साथ हो स्टान पर देदेथ सात्वा स्टन पईली लड़की दूसरी तीसरी चोटी पांची चट्टी और ला ऌट गोई एक तो यह हो गया 11 अस्तान तो कतार में लड़कियों की संक्या कितनी है तो यह लड़किया है पतली पतली से दिख रही आपको इनको गिन लेते हैं कितनी है तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चुदा पंदरा सोला सत्रा तो टोटल लड़ दोड़ता है तो दो मिनट में वह कितने मिटर दोड़ेगा यह देरेका 15.6 किलो मिटर प्रति गंटे की रपतार से दोड़ता है मतलब एक किलो मिटर में होते हैं 1000 मिटर तो 15.6 किलो मिटर में हो जाएंगे 15600 मिटर 15600 मिटर दोड़ता है यह 60 मिनट में तो एक मिनट में कित 60 का तो कितना आएगा 15600 अपॉन 60 तो यह आ जाएगा 260 तो एक मिनिट में यह दोड़ता है 260 मिटर हमें पुचा है दो मिनिट में कितने मिटर दोड़ेगा तो 260 का डबल हो जाएगा just 520 तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दो मिनिट में कितने दोड़ेगा 260 का डबल 520 तो अप्शन थर से हो जाएगा इसका 520 क्यूशन नमबर एट है देखिए कुछ क्यूशन आपको मेंटेलिबिटी के साथ साथ मेंट्स के भी देखने का मुलेंगे मेंटेलिबिटी मेंट्स का एक पार्ट है तो आटवा से और इस इक्वल टू क्यूशन माक्स बूं सो देरका है तो यहां पर कौन सी सेम संक्या आएगी दोनों जगह तो 20 201 वह सो तो यह से क्यूशन को करने के लिए आपको सिंपल ट्रीक एक क्रोस मल्टिफिक्षन कीजिए चार इंटू 100 कितने हो जाएंगे 400 इक्वल टू करेंगे तो यह जएंगे 100 को एक से करेंगे तो एक यह आएगा तो ओप्शिन एक है वीज से गुना करें तो 400 आजएएंगे यह 400 तो दूनों सही हो जाएंगे तो इस जगह कौन सी संक्या आएगी 20 और 20 अ कि तो ओप्शन अपने एक सही हो जाएगा क्यूशन नमर नाईन है यह भी मेट्स का क्यूशन है एक सिलाई मशीन का निर्दारित मुल्य 620 रुपिये ओप सीजन डिसकाउंट 15 परसेंट है तो सिलाई मशीन का विक्रे मुल्य कितना है सिलाई मेशीन का मुल्य कितना है 620 डिसकाउंट कितना मिल रहे है इस पर 15 परसेंट तो 620 का 15 परसेंट निकाल देए परसेंटेज कैसे निकालते जो देरेका है वो उपर इन्टू परसेंटेज अपोन 100 तो इसका आ जाएगा कैल्कूलेशन करेंगे तो 93 चास्वोइस का 15 पर देंगे 620 में से तर्राणू तो इसका सही आंसर हो जाएगा 527 रुपए ओफ्षन दो सही हो जाएगा 620 में से तर्राणू रुपए घटाए तो 527 बच्चे अगला क्यूशन एक क्यूशन 10 डाक खाना विद्याले के पूर्व में है ये दिशा से समुदित कुछन है दाख काना विद्याले के पूर्व में है मेरा गर विद्याले के दक्षिन में है बाजार दाख काने के उत्तर में है यahh बाजार से डाखाने की दूरी मेरे की विद्याले से विद्याले की दूरी के बराबर है तो बाजार की दिशा मेरे गर्व से किस तरफ होगी देखे दिशा होती है यह से उपर है उत्तर नीचे है दक्षिन इधर है पूर्व इधर है पस्चिम उपर की दिशा कहलाती है उत्त ले इसको नाम देजिया वी और डाक खाना विद्याले के पूर में तो यह बना लिया पूर में यह डाक खाना जिसको नाम देजिया डी आगे क्या करता है मेरा गर विद्याले के दक्षिन में यह विद्याले तो इसके दक्षिन में यह अपना गर हो गया तो यह बना लिया अ इसको नाम दे दिया भी यदि बाजार से डाग खाने की दूरी मेरे गर से विद्याले की दूरी के बराबर है मतलब यह कहना चारा यह दूरी और यह दूरी दोनों बराबर है विद्याले से गर की और बाजार से डाग काने की तो बाजार की दिशा मेरे गर से किस तरफ होगी यह है अपना गर्ब यह है बाजार तो जैसा कि देख रहे हो चित्र में आप यह दिशा होगी यह से Cross होगी यह तो इस Cross दिशा को किस नाम से जानते हैं जैसा कि मैंने आपको बतायता उपर उत्तर होती है नीचे दक्षिन इधर पूर्व इधर पस्चिम तो ये क्रोस दिशा है ये दिशा क्या है न तो उत्तर है न पूर्व है यह हो जाएगी उत्तर पूर्व तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा adoption third उत्तर पूरव बाजार से गर की दिशा है उत्तर पूर्व की side question number 11 है दीपक रभी का भाई है रेका अतुल की बहाई है यह relation संबंद्र ने दीपक रभी का भाई है रेका अतुल की बहाई है रवी रेका का पुत्र है तो दीपक का रेखा से क्या रिस्ता है तो येसे questions को हम diagram की सायता से अराम से कर सकते है जैसे माणली ये दीपक रवी का बाई है तो ये दीपक D ये R रवी ये दोनों क्या हैं? बाई है ठीक है अब रेखा अतुल की बहन है तो रेखा माणली R E ये होगी रेखा अतुल की बहन है ये अतुल ए हो गया ये हो गया इसकी बहन आगी क्या देरका है रवी रेखा का पुत्र है ये जो रवी है रेखा का पुत्र है ये मानलिया इसका पुत्र तो दिपक का रेखा से चार इस्ता है जैसा कि इसमें देरका है दिपक और रवी दो जगा option एक दीपक रेखा का पूत्र है क्यूशन बारा है A B से 300 दिन बढ़ा है A B से कितने दिन बढ़ा है 300 दिन बढ़ा है C A से 50 सब्ताहब बढ़ा है C A से 50 सब्ताहब बढ़ा है तो C का जनम हुआ था मंगलवार को तो B का जनम किस दिन होगा इस कीशन को केसे करेंगे देखे इसमें सबसे बढ़ा कोन है ए 20 से 300 दिन बढ़ा है लेकिन A से बी 50 सब्ताहब बढ़ा है C तो सबसे बढ़ा हो गया C और C का जनम कब हुआ है C का जनम हुआ है मंगलवार को देखिए मान लोगर आज मंगलवार है तो ठीक साथ दिन बाद भी मंगलवार ही होगा हर साथ दिन बाद वही दिन रिपीट होता है यहां दे रहे हैं C एसे 50 सब्दा बढ़ा है तो C का जनम होगा है मंगलवार को तो A का जनम भी मंगलवार को ही होता है क्योंकि हम जानते हैं Saat दिन बाद वही दिन repeated होता हैं लेकिन यहाँ दे रह counties A का जनम नहीं पुचा है यहाँ बी का जनम पुचा है और यहाँ दे रह cách A E B C Stevens तीन सो दिन बढा हैं तो तीन सो में हम साथ का बाग देके देख लेते हैं, तो इसमें बाग देने पर आता है, बैयाली सब्ता तो पूरे पूरे आएंगे, और छे दिन से बच जाएंगे, तीन सो में अगर साथ का बाग दे तो बैयाली सब्ता तो पूरे आज जाएंगे, और उपर छे दिन बच सोम तो बी का जनम हुआ है सोम वार को इस प्रकार इस क्यूशन को हम आसानी से कर सकते हैं छे दिन हम नहीं किने मंगलवार से तो भी आप मंगलवार से एक दिन कम कर सकते हो मंगलवार के जस्ट पहले कौन सा वार आता है सोम वार आता है तो B का जनम होगा सोमवार को क्यूशन 13 है बे मेल चीनित कीजिए इस चार ओप्षन में से बे मेल चाटना है में ओप्षन है निवेशक, उद्यमी, भूस्वामी और विद्धाता तो इसमें बे मेल क्या होगा देखें निवेशक होता है पेसे लगाने वाला उद्योक से समंदित उद्यमी भी है उद्योक की समंदित और विद्धाता जो उद्योक करता है उसके बाद टेक्स जमा कराता है उसको विद्धाता कहते हैं तो सबसे अलग हो जाएगा बूस्वामी जो उद्योक से समंदित नहीं है बाकी तीनों उद्यम से समंधित है क्यूशन चवदा है मैच से समंधित एक स्कुटर और एक मोपेड का मुल्य नो अनुपाद पांच है यदि स्कुटर का मुल्य मोपेड से 6800 दिखे तो स्कुटर का मुल्य ग्याद कीजिए देखें इनके मुल्य का अनुपात क्या है? 9 अनुपात 5 है दोनों के 20 अंतर कितना है? 4 मतलब अस्कूटर का अनुपात मौपेट के अनुपात से 4 अधिक है इसका अनुपात 9 है तो मौपेट का अनुपात 5 है क्यूशन में दे रहा है ऐस्कोटर का मुल्य मोपेट से 6800 दीखे मतलब इधर तो 4 सन पाइद दीखे और हो मुल्य में देखे तो 6800 रूपए दिखे तो 4 सन पाइद बरबर कितना होगा 6800 और 1 नूपाद का मतलब कितना हो जाएगा चार नुपात तो 6800 है तो 1.5 कितना हो जागे ? 6800 में 4 का बाग देंगे तो कितना जगा ? 1.5 is equal to 1700 रूप ये लेकिन क्योशन में क्या पुझाए ? अस्कूटर का मुली पुझाए क्योशन में अस्कूटर का मुली पुझाए तो अस्कूटर का मुली कितना है ? 9.5 है कि इनप और अगर मोपेट का मुल्य कितना है नूतर पात पांसर कितना आजाएगा 15300 पंदरा अजार स्कूटर का मुल्य हो गया और अगर मोपेट का मुल्य ज्यात है भूड़के आपको तो पांछ से गुना है आप शचना कितना है पैप क्यूशन 15 है बेमेल चाटी है बेमेल चाटना है ओप्षन है 13 156 सेकंड है 12 144 थाड़ है 15 180 और फॉर्थ है 16 176 तो क्या अप्षन आंसर होगा इसका दिमाख लगाई आप लेकि ओप्षन दो देखिए 12 144 बारा का एक्सवायर 144 होता है बारा इंटू बारा करते तो 144 आता है य बाकी ओप्षन भी एक्सवायर है गया तो देखिए फर्स्ट ओप्षन देखिए आप 13 153 को 13 से गुणा करें तो आता है 169 लेकिन यहाँ पर तो हैं 156 तो बाकी ओप्षन तो एक्सवायर है नहीं तो 156 कैसे आ रहे हैं तो तेरा को किस संग्या गुणा क्या होगा तो 156 आ 12 12 और थर्ड है 15 180 तो 180 कैसे आयोंगे 15 को किस संग्या से गुणा क्या है इसमें भी डिवाइट करके आप देख लिजिए तो यह भी 15 12 180 तो फर्ष्ट वाले तीनों ओप्षन 13 12 12 12 15 12 तो यह संख्या आरी आगे वाली तो फॉर्थ ओप्षन में 16 166 तो 16 को किस संग्या से गुणा क्या होगा यह देख लिजिए आप 16 12 करें हम तो कितना आता है 16 12 तो 192 लेकिन यह पर 16 176 है तो सबसे बेमेल उप्षन कौन सा हो गया उप्षन 4 तो इसका सही आंसर हो जाएगा उप्षन 4 तो दोस्तों यह थे 15 मेंटलिविटी के क्यूशन्स आपको इन में से कितने आ रहे हैं आप कमेंट करके बताईए और किसी क्यूशन पर कोई डाउट सकते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक की लिए जय हैं जय बारत